रांची के मांडर स्थित एन एच पचहत्तर पर बने टोल प्लाजा को चालू होने से पहले ही ग्रामीणों का आक्रोश देखा जा रहा है। आरोप है कि मांडर के एन एच पचहत्तर पर बना toll plaza National Highway Authority of India के नियमों को ताक पर रखकर बनाया है। अब इसके विरोध में स्थानीय विधायक बंधु तिर्की और ग्रामीणों ने झंडा बुलंद कर रखा है। ये है रांची के मांडर स्थित नेशनल हाईवे पचहत्तर की सड़क। National Highway Authority of India ने इसे बनाया और यहां जल्द ही टोल टैक्स प्लाजा खोला जाएगा। इसके खुलने से पहले से ही ग्रामीणों ने विरोध का झंडा बुलंद कर रखा है। इस बाबत ग्रामीणों का कहना है कि सड़क में उनकी जमीन गई, लेकिन जो मुआवजा सरकार दे रही है वो सही नहीं है। ग्रामीणों का कहना है कि उन्हें उचित मुआवजा मिलेगा तभी टोल टैक्स प्लाजा चालू करने देंगे। वहीं टोल प्लाजा पर कई अनियमितता देखने को मिल रही है। टोल प्लाजा दो ही लेन में बनी है, जबकि टोल प्लाजा कम से कम लेन वाला होना चाहिए। वहीं पानी, बिजली जैसी समस्या भी वहां मौजूद है।
और मुड़वा में जो टोल टैक्स का ज़मीन लिया जा रहा है वो एग्रीकल्चर लैंड है और सरकार का उसमें सर्कुलर है कि जो ग्रीन लैंड है, एग्रीकल्चर लैंड है, उसमें किसी तरह का निर्माण कार्य नहीं होना चाहिए। सरकार का ये सर्कुलर भी है और उसी को लेके जनता विरोध कर रही है। और चूँकि मुआवजा का तो इसमें सवाल ही नहीं उठता है।
अरे एन एच आई का मामला है कि यहाँ पे सरकारी जो रेट दिया जा रहा है उस हिसाब से इसमें कुछ नहीं है, जबकि ऐसे लोकल हम लोग का वैल्यू है कि कोई भी ऑन रोड पे हम लोग जमीन लेने जाते हैं तो चार लाख का वैल्यू है और वो हम लोग को एन एच आई जो दे रहा है इकतालीस हजार का रेट में दे रहा है, जिससे हम लोग संतुष्ट नहीं है और हम लोग जमीन देना नहीं चाहते हैं। टोल टैक्स जो यहाँ चालू कर रहा है जोर जबरदस्ती के साथ लाठी के बल पे, ये होना नहीं चाहिए। ये सारा मांडर सी ओ और एन एच आई का मिल के मिली भगत की वजह से ये सब मामला आया है।
टोल प्लाजा को लेकर ग्रामीणों की कई शिकायतें हैं। उनका कहना है कि National Highway Authority of India पहले सभी समस्याओं को सुलझाए तभी टोल प्लाजा शुरू करे। अब National Highway Authority of India स्थानीय लोगों की चिंताओं को किस तरह दूर कर पाती है, ये देखने वाली बात होगी। Bureau report, Sabrang Samachar, Ranchi.